Right friends, let us talk about the Kesavananda Bharti case judgment. अब हम बात करते हैं Keshwanand Bharti case जजमेंट के बारे में। तो सबसे पहले इस केस को हम किसके नाम से जानते हैं? This case is known as the Kesavananda Bharti versus state of Kerala 1973। और दोस्तों इस केस में सबसे बड़ी जो बेंच थी उस टाइम की, तेरह जज इसमें शामिल थे। कितने? तेरह जज। और इन तेरह जज में एक सीजीआई भी थे आपके जो जस्टिस सीकरी थे, ठीक है। और इस केस की जो जजमेंट आती है वो कब आती है? वो आती है ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 1973 को। तो ट्वेंटी फोर्थ या तो आप इसको याद रख लीजिए या फिर ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को तेंदुलकर साहब का बर्थडे होता है, वो आप याद रख सकते हैं। तो दोस्तों हुआ क्या था कि ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था 1971 में, जो मैडम इंदिरा गांधी ने किया था। अब मैडम इंदिरा गांधी ये चाहती थी कि भाई आर्टिकल जो 368 है, आर्टिकल 368 में पार्लियामेंट को क्या मिल जाए, पार्लियामेंट को अनलिमिटेड पावर मिल जाए। अगर वो चाहे तो वो पार्ट थ्री को भी क्या कर सकते हैं, वो अमेंड कर सकते हैं। लेकिन ये जो केस है, इस केस में डिसाइड होता है एक टर्म का, और वो टर्म हमारे पास क्या होती है, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्राइन। तो एक सिंपल भाषा में हम कह सकते हैं कि इस केस में बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्राइन का जन्म होता है। अब ये है क्या, अब ये जन्म हुआ क्यों, अब ये पूरी जो स्टोरी है वो मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ। अब जब ये केस की पूरी हियरिंग चल रही थी, ठीक है, अब इसमें टोटल कितने जज थे? टोटल इसमें थर्टीन जज थे, ठीक है। तो आपके पास एक सीजीआई थे, एक सीजीआई थे और छः आपके पास इधर जज थे और छः आपके पास इधर जज थे। तो छः और छः कितने होते हैं? बारह, बारह और एक कितने होते हैं? तेरह। तो टोटल हमारे पास कितने जज थे? हमारे पास तेरह जज थे। तो लास्ट में ना दो जज हमारे पास रह जाते हैं, एक हमारे पास chief justice of India Sikri साहब रह जाते हैं और एक हमारे पास जज एच आर खन्ना साहब, एच आर खन्ना साहब जो कि अमृतसर में बोर्न हुए थे। अगर दोस्तों आपको इनके बारे में मालूम नहीं है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जस्टिस एच आर खन्ना साहब की फ़ोटोग्राफ आज की डेट में भी सुप्रीम कोर्ट में लगी हुई है। अगर आपको कभी जाने का मौका मिले तो प्लीज़ आप देखिएगा, इनकी फ़ोटोग्राफ्स आपको वहाँ पे मिल जाएगी। अब होता क्या है, जब इस केस की हियरिंग चल रही होती है तो लास्ट में दो जज बच जाते हैं, एक हमारे जस्टिस सीकरी साहब होते हैं जो कि सीजीआई, और एक हमारे पास क्या होते हैं, जस्टिस एच आर खन्ना साहब होते हैं। तो जस्टिस एच आर खन्ना साहब जब अपना आर्गुमेंट देते हैं, वो ये कहते हैं कि सर ऐसा है, आर्टिकल जो 368 है ना, चलो उसके पास अनलिमिटेड पावर है, वो आर्टिकल 13 को भी अमेंड कर सकता है, लेकिन हमारे जो फाउंडिंग फादर थे ना डॉक्टर बी आर अंबेडकर, उनका विजन क्या था? उनका विजन ये था कि भाई जो हमारा constitution है वो बेसिक फैब्रिक को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता है। अब बेसिक फैब्रिक का मतलब क्या है? उन्होंने कहा कि भाई कोई भी जो कंट्री है अगर आप किसी भी कंट्री की बात करते हैं तो जनरली अगर आप किसी से भी पूछेंगे तो हर कोई इंसान यही कहेगा कि सर कंट्री दो चीज़ों से मिलके बनी होती है, एक तो जियोग्राफिकल बाउंड्रीज होती हैं और दूसरा उसके क्या होते हैं, सिटीजन्स होते हैं, तो वो कंट्री कहलाती है। लेकिन इसके अलावा जस्टिस एच आर खन्ना साहब ने एक बात और कही, उन्होंने कहा कि सर इसमें एक और चीज़ मिसिंग है और वो क्या है, वो है इवोल्विंग आइडिया। कोई भी कंट्री बिना इवोल्विंग आइडिया के नहीं बन सकती है। जैसे आप पाकिस्तान देखोगे वो भी एक आइडिया के ऊपर बेस्ड है, अगर आप इसराइल देखोगे तो वहाँ पे ज्यूज़ हैं। इसी तरह से इंडिया में अगर आप देखोगे तो इंडिया में preamble में लिखा हुआ है हमारे पास क्या है, डेमो डेमोक्रेसी है, सोवरेनिटी है, रिपब्लिक वर्ड हमें मिला हुआ है, लेक्स रेक्स हमें मिला हुआ है, law is the king of the king. तो कहने का मतलब ये है कि कोई भी जो कंट्री होती है ना वो बिना इवोल्विंग आइडिया के नहीं बन सकती है। तो इसी तरह से जब ये डिस्कशन चल रहा था तो सीजे साहब ने कहा कि थोड़ा सा इसको और डिस्कस करके बताओ कि आप एग्जाम्पल हमें बताओ कि एग्जाम्पल क्या क्या है। तो उस समय पे जस्टिस एच आर खन्ना साहब ने एग्जाम्पल दिए थे कि सर एग्जाम्पल है हमारे पास डेमोक्रेसी, इसको कोई नहीं छीन सकता, रिपब्लिक इसको कोई नहीं छीन सकता, Article 15 इसको कोई नहीं छीन सकता, जुडिशियल रिव्यू इसको कोई नहीं छीन सकता, इवन योर पार्लियामेंट वो भी अमेंड नहीं कर सकती है। और लास्ट में, लास्ट में एक वर्ड यहाँ पे ऐड किया गया जस्टिस सीकरी साहब के द्वारा, वो वर्ड हमारे पास क्या था, वो वर्ड था हमारे पास एटसेट्रा। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों कि उस दिन मतलब 24 अप्रैल 1973 को बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्राइन का बर्थ हो गया। किसका बर्थ हो गया? बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्राइन का। तो यही चीजें मैंने यहाँ पे लिखी हुई है, एक बार मैं आपको रीड करा देता हूं। केस का नाम है Kesavananda Bharti versus state of kerala 1973, which was decided by 13 जज बेंच ऑन 24 अप्रैल 1973। सेवन इज टू सिक्स इसका डिसीजन आया था। Supreme Court give birth, birth to the basic structure doctrine of constitution of India. और देखो 24 अप्रैल के बाद जो नेक्स्ट डेट थी उस दिन द हिंदू की जो टॉप की हेडलाइन थी वो यही थी, the case that saved democracy, the case that saved democracy. Fine. The basic structure, अगर हम यहां पे बात करते हैं किसकी, बेसिक स्ट्रक्चर की, the basic structure provide that India is formed. अब ये लिखा हुआ है यहाँ पे, इंडिया किसके ऊपर फॉर्म हुआ है, India is formed on an evolving idea, on an evolving idea which is reflected in the vision of founding father and makes very fabric of constitution of India. तो ये हमारे पास यहाँ पे क्या है, एग्जाम्पल है। तो दोस्तों ये जो केस है केशवानंद भारती जो केस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इस केस के बाद ही बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्राइन का बर्थ हो गया था।